मैं फिर कह रहा हूँ कि ये गैर लोकतांत्रिक और गैर संवैधानिक बिल जबरन संविधान का और लोकतंत्र का गला घोट करके आज पास किया गया है संसद के अंदर। और इसके पीछे का जो प्रमुख कारण है और आज इस बिल के पास होने से यह साबित हो गया कि नरेंद्र मोदी जी को अगर किसी से डर है तो उस शख्स का नाम है अरविंद केजरीवाल। अरविंद केजरीवाल के कामों से डर है। अरविंद केजरीवाल ने जो फ्री बिजली, फ्री पानी, फ्री चिकित्सा, फ्री शिक्षा की जो तमाम योजनाएँ दिल्ली में लागू की, जिसकी वजह से आज देश के दूसरे हिस्सों में आम आदमी पार्टी का विस्तार हो रहा है, आज उससे घबरा कर यह बिल लाया गया है दिल्ली के अधिकारों को कम करने के लिए। लेकिन हम लोग दिल्ली की जनता को बताना चाहते हैं कि ये सारी योजनाएँ जो आपके हित में हैं वो अरविंद केजरीवाल जी चलाते रहेंगे, जैसे पहले थी फ्री बिजली की, फ्री पानी की, फ्री चिकित्सा की, फ्री शिक्षा की, महिलाओं के बस की यात्रा की, ये योजनाएँ चलाते रहेंगे। जो आम आदमी पार्टी का पूरे देश में विस्तार हो रहा है, सूरत की जनता ने आम आदमी पार्टी के पक्ष में वोट दिया, गुजरात में जाके अरविंद केजरीवाल और आम आदमी पार्टी वहाँ मुकाबला कर रहे हैं। पूरे देश में आज जिस प्रकार से हर राज्य के अंदर पंजाब हो, उत्तराखंड हो, गुजरात हो, उत्तर प्रदेश हो, हम इनसे मुकाबला कर रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी से मुकाबला कोई कर रहा है तो अरविंद केजरीवाल और आम आदमी पार्टी, और उसी के कारण से सारे अधिकार छीनने के लिए बिल लाया गया है।